bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar और उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी में इन दिनों एक समानता है। दोनों ही नेता मीडिया से नाराज चल रहे हैं। इक्कीस मई को बच्चे की चमकी से मौत की पहली सूचना आई, उसके बाद बच्चे मरते रहे। स्थानीय मीडिया बीमार बच्चों के दम तोड़ते अस्पतालों की भयानक तस्वीरें और डॉक्टरों और नर्सों से लेकर दवा तक के अभाव की खबरें देता रहा, लेकिन सरकार के कानों तक जूं नहीं रेंगी। लगा ही नहीं कि प्रदेश सरकार और विशेषकर स्वास्थ्य मंत्रालय को इससे कुछ लेना देना भी है। मुजफ्फरपुर के दो बड़े अस्पताल एस के एम एच और केजरीवाल अस्पताल में चमकी बुखार से पीड़ित बच्चों का इलाज चल रहा है और अब तक सी एम से लेकर डिप्टी सी एम तक सबने इस मुद्दे पर चुप्पी साध रखी है। bihar के deputy chief minister Sushil Modi ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, लेकिन जब उनसे चमकी बुखार के बारे में सवाल पूछे गए तो उन्होंने कहा कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बैंकर्स और लोन के मसले पर है, इसलिए चमकी बुखार पर कोई सवाल नहीं होगा। मुख्यमंत्री nitish kumar दिल्ली में व्यस्त हैं तो डिप्टी सी एम सुशील मोदी पटना में। हर कोई सवाल पूछ रहा है कि बच्चों की सांसें छीनने का सिलसिला कब खत्म होगा। फिलहाल इसका जवाब किसी के पास नहीं है।